नमस्कार और स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में दोस्तो आई-एस टॉपर टीना डावी हमेशा सुल्खियों में बनी रहती है लेकिन इस तमया उनकी दूसरी साधी की बास सामने निकल कर आ रही है और इसी वीच आई-एस टॉपर टीना डावी ने एक बड़ा काम कर दिया है जिहां आई-एस टीना डावी ने इंस्टाग्राम एकाउंट कर दिया डिलीट दूसरी साधी से पहले बनाई सोसल मेडिया से दूरी आईएश टीना डावी अपनी दूसरी साधी को लेकर इन दिनों मीडिया ही नहीं बलकि सोसल मीडिया पर भी चर्चाओं में बनी हुई हैं इतना ही नहीं टीना डावी और उनके होने वाले आईएश पती डॉक्टर परदीप गवांडे को गूगल पर सबसे आदा सर्च किया इस वज़े से दोनों अधिकारी गूगल ट्रेंड्स पर ट्रेंड कर रहे हैं इस वीच टीना डावी ने अपनी दूसरी साधी से पहले सोसल मीडिया से दूरी बना ली है उन्होंने सनिवार को अपना ओफिसियल इंस्टाग्राम अकाउंट डिलिट कर दिया है दरसल टीना इस टीना डावी ने अपनी दूसरी साधी की जानकारी इंस्टाग्राम अकाउंट के माध्यम से दी थी साधी अपने मंगेतर आईएस परदीब गवांडे के साथ सगाई की कुछ तस्वीरे भी साजा की थी अपने इस एलान के बाद से ही आईएस टीना डावी सोसल मेडिय पर चर्चाओं में आ गई थी तो वहीं टीना डावी के इस एलान के बाद यूजर्स टीना डावी आईएस परदीब गवांडे और उनके परिवार के सोसल मेडिया हैंडल पर अपनी नजर बनाय हुए हैं आईएस टीना डावी ने आईएस डॉक्टर परदीब गवांडे से दूसरी साधी का खुलासा करने के साथ अपनी लव स्टोरी का खुलासा किया था साधी के एलान के बाद उन्हें जहां कई लोग बधाई दे रहे हैं वहीं बहुत से यूजर्स ऐसे भी हैं जो लगतार गवांडे और मंगेतर परदीब गवांडे को ट्रोल कर रहे हैं ट्रोलर्से बचने के लिए परदीब गवांडे ने भी अपना इन्स्टाग्राम से कमेंट सेक्सन को OFF कर दिया था कि उनकी fix पर कोई कमेंट ना कर सके हाला कि ट्रोलर्स की और से लगतार निसाना साधिजान चोर वाले कमेंट्स का भी मनुरंजन कर रहे हैं, ये हसी की बात है कि किस तरह से वो अपने बिमार विचार को हमारे बीच ला रहे हैं, आई एश टीना डावी और परदीब गवांडे कब और कहां साधी करेंगे, इसकी अभी कोई पुक्ता जानकारी सामने नहीं, आई है मग कि जो फैंस हैं, वो टीना डावी को बहुत कुछ कह रहे हैं, और सायद अधर आमीर से परिसान होकर ही, टीना डावी ने अपना इंस्टाग्राम एकाउंट डिलेट किया होगा, बता दे कि अधर आमीर आई एश टॉपर टीना डावी के पहले पती थे, जिनके साथ इनका तलाग हो चुका है, तो यही था वीडियो में वीडियो को लाइक करना, इसे और लोगों के सास्तियर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना, धन्यवाद